Hello friends, welcome to my channel baby mommy help. मैं मेघा आपका अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? I think सभी स्वस्थ होंगे और बहुत ही खुश होंगे। दोस्तों, जब बात छोटे बच्चों की देखभाल की और साफ़ सफाई की आती है तो उसमें ओरल हाइजीन यानी कि मुंह की सफाई का भी विशेष ध्यान रखना पड़ता है। ऐसे में बहुत सी नई माओ के मन में अक्सर ये सवाल आता है कि आखिर आ, किस उम्र में बच्चों को ब्रश कराना शुरू करना चाहिए और आखिर बच्चे को ब्रश करवाने का सही तरीका क्या है। तो अगर आपके मन में भी ये कई तरह के सवाल उठते हैं तो आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही यूज़फुल होने वाली है, क्योंकि आज के इस वीडियो में आपके लिए लेकर आई हूँ पूरी जानकारी। तो उम्मीद करूँगी आज का ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे। अच्छा लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। देखिए, आमतौर पर नवजात शिशु में छः महीने की उम्र के बाद दांत निकलने की प्रक्रिया शुरू हो जाती है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि दांत निकलने के साथ ही आप अपने बच्चे को ब्रश कराने लगें। जब आपका बच्चा डेढ़ साल का हो जाए तब उसको ब्रश करवाना चाहिए। देखिए, जीरो टू सिक्स मंथ का जब तक आपका बच्चा होता है, आप उसको फीड कराते हैं, दूध पिलाते हैं, तो आप क्या करें, कॉटन के रुमाल को लेकर उसको पानी में डिप करें और बच्चे के मुंह को अच्छे से अंदर से क्लीन करें। उसके बाद जब बच्चे के टीथ आ जाते हैं तो अच्छे से सॉफ्ट, बहुत सॉफ्ट कोई ब्रश ले लें, अदरवाइज़ कपड़े से ही बच्चे के मुंह के अच्छे से क्लीन करते रहें। बच्चे जब आपका वन प्लस का हो जाता है या टीथ ऊपर नीचे के अच्छे से आ जाते हैं, डेढ़ साल का हो जाता है जब आपका बच्चा, तब उसका ब्रश आप शुरू करें। ऐसा इसलिए क्योंकि बच्चे के मसूड़े बहुत ही कोमल और मुलायम होते हैं और साल भर से पहले ब्रश का इस्तेमाल करने से बच्चे के मसूड़ों को नुकसान पहुंच सकता है। साल डेढ़ साल का जब आपका बच्चा हो जाए उसके बाद आप बच्चे के मुंह में नीचे ऊपर कई दांत आ गए हैं तो आप ब्रश इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। दिन में दो बार ब्रश करने की आदत आप बच्चे को डालें। देखिए, डेढ़ साल की उम्र के बच्चे को आप आसानी से दिन में दो बार ब्रश करने की आदत डाल सकते हैं। भले ही आपका बच्चा छोटा है और डेढ़ साल का नहीं हुआ हो, लेकिन तब भी बच्चे के मसूड़ों और जीभ की साफ़ सफाई हर दिन करना बेहद ज़रूरी है। इससे बच्चा फ्रेश महसूस करेगा और उसे खाने की इच्छा होगी। इसके लिए बच्चे का मुंह खोलें और फिर नर्म सूती कपड़े को गुनगुने पानी में भिगोकर मसूड़ों और जीभ को साफ़ कर दें। और जब बच्चा ब्रश करता है तो बच्चे को हल्के हाथों से ब्रश करें, ज़्यादा तेज़ आपको नहीं रगड़ना है, हल्के हल्के हाथों से ही बच्चे को ब्रश करना है। अब बात आती है कि टूथ ब्रश कैसा होना चाहिए। देखिए, बच्चे का ब्रश खरीदते वक्त इस बात का ध्यान रखें कि वह कलरफुल होता कि बच्चे को उसे करने में थोड़ा सा मज़ा आए और बच्चा अट्रैक्ट हो। बच्चे का टूथब्रश बेहद नर्म और मुलायम और अच्छी कंपनी का ही होना चाहिए, जिससे बच्चे के मसूड़ों को कोई भी नुकसान ना हो। बच्चे के लिए फ्लोराइड मुक्त टूथपेस्ट का ही आपको इस्तेमाल करना चाहिए। ये स्पेशली आप चेक करें कि उसमें फ्लोराइड नहीं होना चाहिए।
प्रत्येक तीन महीने बाद बच्चे का टूथब्रश आपको बदल देना चाहिए। बच्चे के मुंह में ज़ोर से रगड़कर साफ़ करने की बजाय आपको हल्के हाथों से बच्चे के मुंह में ब्रश करना चाहिए। शुरुआत में बच्चे को रोज़ एक निश्चित स्थान पर बिठाकर ब्रश करवाएं, इससे वो सुबह जगते ही ब्रशिंग के लिए खुद को रेडी कर लेगा। रात में खाना खाने या दूध पीने के बाद भी बच्चे को ब्रश ज़रूर करवाएं, इससे दांतों में सड़न की समस्या नहीं होगी। और आप एक चीज़ और कर सकते हैं कि अगर बच्चा छोटा है, ब्रश दो बार नहीं करता है तो बच्चे को खाना खाने के बाद कुल्ला ज़रूर करवाएं, जिससे कि दांतों में, मसूड़ों में फंसा हुआ खाना निकल जाए और बच्चे को कोई भी परेशानी ना हो। तो इस तरीके से आप बच्चे के मुंह की सफाई कर सकते हैं और जब बच्चे के ऊपर नीचे के दांत अच्छे से आ जाते हैं तब आप बच्चे को ब्रश दे सकते हैं और उससे पहले आप अपने हाथ से बच्चे के मुंह की सफाई अच्छे से करें। करना बेहद ज़रूरी होता है, वरना मसूड़े भी बच्चे के ख़राब हो जाते हैं। तो इस तरीके से आप बच्चे के मसूड़ों को ख्याल रख सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आज का ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you for watching baby mommy help. Thank you. नमस्कार।